नमस्कार, मैं चित्रेश सहगल और मेरे साथ है तनवीर आजम। आप देख रहे हैं डीएनए एडिटर्स टेबल। आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे सवाल पे जो इस election के शुरुआत में नहीं था, लेकिन अब पिछले चार फेज के बाद उमड़ उमड़ के आया है। ये सवाल है, क्या बीजेपी दो सौ बहत्तर यानी मेजॉरिटी मार्क क्रॉस कर पाएगी? election जो है चार फेज खत्म हो चुके हैं और करीबन सत्तर परसेंट Lok Sabha सीट्स पे voting हो चुकी है। एक जो बड़ी चीज़ दिखी है कि Voter Turnout थोड़ा सा डिक्लाइन पे है और दो सौ बावन सीटों में तीन सौ पैंसठ सीट जिन पे हुआ है उसमें दो सौ बावन सीटों में डिक्लाइन पे है और इसी के साथ आशंका जताई जा रही है कि हो सकता है बीजेपी का वोट शेयर कम हो और साथ में सीट्स भी। तो इस पे तनवीर जी आप क्या कहना चाहेंगे कि क्या दो सौ बहत्तर से नीचे जाने का कोई भी चांस है?
देखिए, पहली बात तो मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं कि वोट शेयर का घटना और किसी पार्टी का जीतना, इससे अब इसका कोई रिलेशन नहीं है। ये ये सब अब बहुत पुरानी बातें हो गई कि अगर ज़्यादा वोट कर रहे हैं लोग तो वो किसी को हटाना चाहते हैं या कम वोट कर रहे हैं तो वो किसी को जिताना चाहते हैं। ये बातें अब पिछले कई मतलब अगर विधानसभा के election देख लें या दो पिछले दो तीन Lok Sabha Election देख लें तो अभी इन बातों का कोई मतलब नहीं है। तो ये तो मैं दर्शकों को बिल्कुल क्लियर कर दूं कि ये जो साइंस थी, ये फिलॉसफी जो थी वो फेल हो गई। अब आते हैं आपके सवाल पे, जो ये है कि क्या बीजेपी दो सौ बहत्तर का आंकड़ा पार कर पाएगी कि नहीं। ये कहना बिल्कुल सही है कि डेढ़ दो महीने पहले ये चुनाव जब हो रहा था और हम लोग भी जब डिस्कस कर रहे थे तो हम लोग ये बोलते थे कि बड़ा नीरस चुनाव है, इसमें क्या ही होना है, बीजेपी आसानी से सरकार बना लेगी, एनडीए के साथ मिलके कोई दिक्कत नहीं आएगी। पिछले डेढ़ दो महीनों में जब से चुनाव शुरू हुए और धीरे धीरे जैसे जैसे अलग अलग चरणों में चुनाव बढ़ते गए, चुनाव खुल गया। जो हमारे जर्नलिस्ट लोग अपनी भाषा में बोलते हैं कि चुनाव खुल गया, मतलब अब it's a it's anyone's game. ये अब कोई नहीं कह सकता कि बीजेपी आसानी से जीत जाएगी या एनडीए आसानी से इतनी चार सौ सीटें पार चली जाएगी या साढ़े तीन सौ पार। देखिए, कुछ तो बिल्कुल फैक्ट है, कुछ बातें जो है वो फैक्ट हैं, जो ग्राउंड की रिपोर्ट्स हैं, जो analysis है, उनके आधार पे हैं। पहली बात तो ये है कि बीजेपी की कुछ सीटें तो कम होते हुए साफ दिख रही हैं। जो तीन चार स्टेट हैं जहाँ पे बीजेपी ने बिल्कुल बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन किया था, फॉर एग्जांपल राजस्थान। अगर राजस्थान में पिछले बार बीजेपी ने पच्चीस की पच्चीस सीटें जीती थी, इस बार बीजेपी पच्चीस में पच्चीस तो बिल्कुल नहीं जीतेगी। चार पांच सीटों का तो उसको नुकसान होना ही होना है। झुंझुनू, सीकर, नागौर, ये सब सीटें बीजेपी के पाले में इस बार नहीं आएंगी। और ये मतलब ये मैं गारंटी नहीं कह रहा हूँ, या क्योंकि हम लोग कोई सेफोलॉजिस्ट नहीं है या वोट चुनाव के तो रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन जो एक ग्राउंड की रिपोर्ट आती है, सेंटिमेंट्स होता है, पब्लिक का मूड होता है, उस हिसाब से बात कर रहे हैं। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में भी एनडीए की सीटें घटेंगी, बीजेपी के बहुत ज़्यादा डेंट नहीं आएगा, दो तीन सीटों पे ज़रूर डेंट आएगा।
आप बिहार आ जाइए, बिहार में बीजेपी की सीटें भले ना घटें, वो सत्रह की सत्रह निकाल जाएं, लेकिन हाँ एनडीए की सीटें घटेंगी। उनचालीस सीटें बिहार में एनडीए की नहीं आएंगी। मैं बिहार से खुद आता हूँ, हमें पता है उनचालीस सीटें। और आप किसी भी बिहार के पत्रकार से बात कर लीजिए, वहाँ के लोकल लोगों से आप बात कर लें, और जो हम लोगों ने बात की है उससे ये साफ निकल के आ रहा है कि बीजेपी बिहार में भी एनडीए, बीजेपी नहीं हारेगी, एनडीए हारेगी, कम से कम सात आठ सीटों का नुकसान होगा। उत्तर प्रदेश आ जाए, अस्सी सीटें हैं, पिछले बार एनडीए ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था, बीजेपी ने भी बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। इस बार बीजेपी की कुछ सीटें घटेंगी। फॉर एग्जांपल मेरठ की सीट जैसे है वो बिल्कुल फंसती हुई दिख रही है, पिछले बार चार हज़ार के मार्जिन से जीते थे, इस बार वो सीट फंसती हुई दिख रही है। अमेठी की टीम सीट फंस रही है, आजमगढ़ की सीट जो अभी निरहुआ के पास है वो सीट फंस रही है, कन्नौज की सीट फंस रही है। ऐसे करके इवन कानपुर के भी जो बाहर जो कानपुर देहात की जो सीट है वो बीजेपी की फंसती हुई दिख रही है। जो मतलब हमारे पास जो रिपोर्ट हमारे रिपोर्टर्स और अलग-अलग चैनलों के जो लोग वहाँ जा रहे हैं देख रहे हैं, तो मतलब इसमें अगर वहाँ से आठ दस सीटों भी बीजेपी का नुकसान होता है तो वो नुकसान में ही काउंट करेंगे। फिर आप कर्नाटका में आ जाइए, कर्नाटक में पिछले बार बीजेपी ने पच्चीस सीटें जीती थी, इस बार किसी भी सूरत में बीजेपी पच्चीस नहीं जीतेगी, पाँच सात सीटों का नुकसान होगा। तो इस तरीके से अगर आप सारे समीकरण जोड़ते हैं घटाते हैं तो आप ये देखते हैं कि हाँ बीजेपी को, बीजेपी को सिर्फ और सिर्फ बीजेपी को तकरीबन पैंतीस चालीस सीटों का नुकसान हो रहा है। पिछले बार तीन सौ तीन सीट जीत के लाए थे, इस बार अगर चालीस पचास सीट नुकसान होता है, चालीस भी होता है मान लीजिए, तो दो सौ साठ तक जाएंगे। अब जो बीजेपी कहाँ गेन कर सकती है, बीजेपी मेरे हिसाब से शायद उड़ीसा में गेन कर जाए, कुछ सीटें गेन कर ले, दो चार सीट शायद, बहुत इसमें मेरे को बहुत शक है कि शायद बंगाल में एक दो सीटें गेन कर जाए, लेकिन इस पर मुझे मतलब क्योंकि जो संदेश खाली और ये सब जो इंसिडेंट हुए वो बीजेपी के लिए बैकफायर कर गए, क्योंकि शुरू में एक वो था, फिर बाद में कुछ और वीडियोज़ आए जिसमें ये लगा कि नहीं ये एक कॉन्स्पिरेसी है और बंगाल की जनता ने उसको कैसे लिया है। सीए का जो मसला है वो बीजेपी के हक में कितना जाएगा कितना नहीं जाएगा ये, ये देखना पड़ेगा, क्योंकि असेंबली election में तो बीजेपी के हक में सीए नहीं गया। प्लस वहाँ पे ममता बनर्जी हैं जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक लेडी हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग लीडर हैं, तो ममता बनर्जी को हराना बीजेपी के लिए इतना आसान नहीं है। जैसे कांग्रेस को हराना बीजेपी के लिए आसान होता है, ममता को हराना उतना ही मुश्किल है। तो इस हिसाब से जो इवन गुजरात में जैसे छब्बीस सीटें पिछले बार जीते थे, एक सीट अभी भी जीत चुके हैं, सूरत उनके पास है, अब पच्चीस सीटों पे चुनाव होने हैं, हो गए हैं। पंजाब वहाँ भी एक आध सीट का मतलब ये है कि भाई एक आध सीट शायद बनासकांठा की सीट या कोई एक सीट ऐसी है जिस पे टाइट है मामला, ठीक है चलिए वहाँ जीत जाएं। जम्मू कश्मीर में, कश्मीर में तो लड़ ही नहीं रहे, जम्मू में लड़ रहे हैं, जम्मू में शायद सारी सीटें एक आध सीटों का नुकसान हो। तो बीजेपी को जो फ़ायदा जो मेरे हिसाब से दिख रहा है वो केवल दो जगहों पे ही दिख रहा है, उड़ीसा में और कुछ एक दो सीटें वेस्ट बंगाल में। तो इसलिए चार फेज़ के बाद अब ये जो पांचवा फेज़ है, जो अगला, अगला फेज़ है, ये तो बीजेपी का अपना फेज़ समझ लीजिए आप। उन चार सीटों में पिछले बार वो तकरीबन तीस सीटें जीत के लाए थे, तो अब वो तीस को क्या मैक्स कर लेंगे, क्योंकि जो समीकरण है ग्राउंड पे रीजनल पार्टीज़ जो हैं वो हमेशा से बीजेपी के लिए सरदर्द रही हैं। कांग्रेस को बीजेपी, अगर जहाँ पे बीजेपी और कांग्रेस की फाइट होती है वहाँ पे बीजेपी के लिए आसान है, लेकिन जहाँ पे बीजेपी रीजनल पार्टियों से टक्कर लेती है, फॉर एग्जांपल टीएमसी या बहुजन, ये बीजू जनता दल की पार्टी है, या आप ये समझ लीजिए इवन उद्धव ठाकरे की जो शिवसेना है वो भी जिस तरीके से लग रहा था और जिस तरीके से वो चुनाव लड़ रहे हैं और जो लोकल मीडिया के analysis हैं वो एक सरप्राइजिंग है, हम लोगों के लिए भी सरप्राइजिंग है कि वो एक काफ़ी अच्छी फाइट दे रहे हैं। तो मेरे ख्याल से मुझे नहीं लगता कि बीजेपी 300 का आंकड़ा पार कर पाएगी। कुछ अंदर खाने ये भी बात चल रही है कि बीजेपी अब टारगेट दो सौ बहत्तर सीट का ही कर रही है। दूसरी तरफ एक आकलन ये भी है कि बीजेपी आसानी से 300 सीटें क्रॉस कर जाएगी। जो आपने बात करी voting परसेंटेज की, देखिए voting परसेंटेज अभी और थोड़ा बढ़ेगा। उसकी वजह यह है कि जो पोस्टल बैलेट्स और जो वो घर घर जाके जो इस बार पहली बार शुरू किया था 85 और हैंडीकैप लोगों का जो फिजिकली ये थे उनके, वो वोट परसेंटेज अभी काउंट नहीं हुए हैं, तो उसके बाद थोड़ा सा वोट ऑफ कोर्स बढ़ेगा। बट मैंने जैसे शुरू में बोला और बार बार इस बात को क्लियर करूंगा कि वोट ओवरवेलमिंग वोट होती है तो उससे ये ज़रूरी नहीं है कि किसी एक पार्टी को हार ही मिलेगी। 2004 में ये ज़रूर हुआ था कि voting जो थी वो परसेंटेज कम हुआ था और बीजेपी की उस वक्त ऑफकोर्स इतनी मजबूत बीजेपी नहीं थी। वाजपेयी की बीजेपी और मोदी की बीजेपी में बहुत अंतर है। बीजेपी ने अब अपनी पैठ बना ली है बहुत, और उनकी मोदी के स्कीम्स और उनके जो वेलफेयर के स्कीम्स हैं, फ्री राशन, मैंने कल भी बोला था आज भी बोलूँगा, ये मेरे नज़र में ही राशन election है, ठीक है। ये बोल रहे हैं हम पाँच किलो देंगे, अब इन्होंने बोल दिया हम दस किलो देंगे, तो वो वो स्कीम काफ़ी पॉपुलर हो गई है। फिर किसान सम्मान निधि है, ये सब स्कीमें चल रही हैं। फिर कांग्रेस के जहाँ जहाँ पे हैं वहाँ पे उनकी स्कीमें हैं, कर्नाटका में उनकी स्कीमें हैं, तेलंगाना में उनकी स्कीमें चल रही हैं। तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग ये है analysis. कुछ लोग बिल्कुल इस बात में है कि बीजेपी शायद सिंपल मेजोरिटी तक भी ना पहुँचे। एक तरफ दूसरा धड़ा है जो ये कहता है कि बीजेपी आराम से 320, 330 सीटें निकाल ले जाएगी। हम लोग जो डीएनए में बैठ के हम लोग किसी भी रिजल्ट को प्रेडिक्ट नहीं कर रहे हैं, ना ही हम अपना कुछ ये दे रहे हैं, हम बस उन चीज़ों को एनालाइज करके अपने दर्शकों तक ला रहे हैं जो हमें ग्राउंड से खबरें आ रही हैं और जो डेमोग्राफिक एक हम लोग देखते हैं, पार्टी की स्थिति देखते हैं, कैंडिडेट देखते हैं कि हाँ भाई यहाँ पे ये कैंडिडेट है, इसकी एक अच्छी पहचान है, लोगों में पकड़ है। उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि ये एक बीजेपी 260 270 के बीच में छूटेगी।
तो एक फाइनल पॉइंट हम डिस्कस करना चाहेंगे इस चीज़ में कि जो आपने अभी बोला कि 2004 की जो हार थी बीजेपी की, अटल बिहारी वाजपेयी की बीजेपी से मोदी की बीजेपी, नरेंद्र मोदी जी की बीजेपी अलग है। तो 2004 में लगभग अट्ठावन परसेंट वोट वोट पड़े थे, जो लगभग दो परसेंट से थोड़ा कम का गिराव था पिछले चुनाव से। और इस बार अभी तक जो है सिमिलर दो परसेंट का कम है 2019 से। लेकिन आपको जो आप बोल रहे हैं कि इसका कोई असर नहीं पड़ेगा, तो क्या कुछ तीन ऐसी चीज़ें बता सकते हैं, बड़ी चीज़ें जिसमें नरेंद्र मोदी सरकार जो है वो वाजपेयी सरकार से अलग है और उनको उस तरीके का डैमेज नहीं होगा?
देखिए, पहली बात तो यह है कि नरेंद्र मोदी जो हैं वो एक अलग तरह के लीडर हैं, वाजपेयी अलग लीडर थे। और ये इस टाइम जब वाजपेयी के साथ वो गठबंधन की बहुत सारी मजबूरियां थी, नरेंद्र मोदी के साथ वो मजबूरियां नहीं है। नरेंद्र मोदी ने कुछ बहुत बड़े-बड़े कदम उठाए हैं, आरएसएस के कुछ जो बहुत पुराने एजेंडा थे उनको पूरा किया, जैसे कि 370 को हटाया, फिर उसके बाद यूसीसी लाने की कवायद जारी करी, ट्रिपल तलाक को ख़त्म किया। तो इस, इस वजह से नरेंद्र मोदी की जो एक पहचान है लोगों में, खास कर बीजेपी के वोटरों में, वो बहुत स्ट्रांग पहचान है। दूसरी बात यह है कि बीजेपी अब जो है वो बहुत बड़ी पार्टी हो चुकी है। वाजपेयी जी के टाइम पे बीजेपी उतनी बड़ी पार्टी नहीं थी जितनी आज है। प्लस इनके जो election लड़ने का जो अंदाज़ है वो पूरा बदल गया। 2004 और 2024 में गंगा के नीचे से बहुत पानी बह चुका है। अब बीजेपी वो बीजेपी नहीं है, उसको अब हर सीट जीतनी है, उसको अब हर सीट जीतनी है, चाहे वो साम दाम दंड भेद कुछ भी करके वो हर सीट जीतना चाहते हैं। तो इस बीजेपी को हराना इतना आसान नहीं है जितना मतलब वाजपेयी की बीजेपी को हराना था। हैविंग सेड ऑल दिस, 10 साल हो गए, एंटी इनकम्बेंसी है। हम लोगों ने ग्राउंड पे गए, हम लोगों ने ग्राउंड पे भी देखा है कि लोगों के अंदर में तो है एंटी इनकम्बेंसी। जो भी बीजेपी के लीडर्स जीतेंगे, मैं ये बात एकदम ठोक के कह सकता हूँ कि 80% जो इनके एमपी चुन के आएंगे वो सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी के चेहरे पे चुन के आएंगे। उनका अपना कोई योगदान नहीं है, वो अपनी सीटों पे जनता उनसे नाखुश है। और अगर नरेंद्र मोदी को if you take him out of the picture, उन लीडरों की कोई अपनी साख नहीं है। उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे ऐसे लीडर हैं जिनको जनता बिल्कुल पसंद नहीं करती, बट सिर्फ नरेंद्र मोदी के नाम पे वो जीत रहे हैं। बिहार में भी ऐसे ही बहुत हैं, मध्य प्रदेश में भी। और इससे मतलब इत्तेफाक वो लीडर खुद भी रखते होंगे कि उन्हें पता है कि सिर्फ हम नरेंद्र मोदी के नाम पे ही जीत रहे हैं। और इसमें कोई शक नहीं है कि मोदी का नाम ही है इस चुनाव में, जो एक तरफ पूरी विपक्ष है और एक तरफ नरेंद्र मोदी अकेले खड़े हैं।
तो इससे समझ में आता है कि ये चुनाव में voting परसेंटेज कम हो या आगे जाके फिर बढ़े, एक कॉमन फैक्टर है नरेंद्र मोदी, और नरेंद्र मोदी के ही नाम पे चुनाव डिसाइड होगा। सो, इसके साथ हम ये डिस्कशन क्लोज करते हैं।
बिल्कुल।
एक बार फिर से हम आएंगे अगला डिस्कशन लेके, जिसमें हम ये समझेंगे कि क्या इंडिया अलायंस अपना 2019 का आंकड़ा जो है कांग्रेस इंडिया अलायंस के बल पे इम्प्रूव कर पाएगी या नहीं। तब तक के लिए अलविदा।